नमस्कार, Capital TV Bihar देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। देखिए, कल 24 जनवरी है और कल जगनायक कर्पूरी ठाकुर जी का सौवीं जयंती है और इसको पूरे बिहार में धूमधाम से मनाया जाएगा। लेकिन खास बात यह है कि जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं यहाँ बिहार में, वो अपने अपने स्तर से तरह तरह की तैयारियां कर रही हैं। लेकिन एक और ख़ास बात यह है कि शायद आने वाले चुनाव का नतीजा क्या हो उसका तो नहीं पता, लेकिन फिलहाल ज़मीन हथियाने के मामले में जदयू की जीत नज़र आ रही है। दरअसल आपको बता दें कि कल यानी कि 24 जनवरी के लिए भाजपा की तरफ से मिलर स्कूल का ग्राउंड जो है वो बुक किया गया था और उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि 24 तारीख को उनके तरफ से कर्पूरी ठाकुर जी का जो जयंती है इसी ग्राउंड पे मनाया जाना था। तो फिलहाल हमने जायजा लेने की कोशिश की, तो आज हम अभी मिलर स्कूल के ग्राउंड में मौजूद है। देखिए, यहाँ पे हम पहुँच चुके हैं और जब हमने यहाँ लोगों से बातचीत करी तो हमें पता चला कि यह जो ग्राउंड है और इसमें जो भी अभी तैयारियां की जा रही है, तमाम कुर्सियाँ लगी हुई हैं, टेंट लगे हुए हैं और सोने बैठने की व्यवस्था की गई है, साथ ही मंच भी बनाया गया है। तो आपको बता दें कि यह जो तैयारी है वह भाजपा की तरफ से नहीं बल्कि जदयू की तरफ से की गई है। और अब कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि भाजपा वाले जो कह रहे थे कि उन्होंने हमारा ज़मीन हथिया लिया है, वह अब कहीं ना कहीं सही साबित होते हुए नजर आ रहा है। तो आइए, हमारे साथ कुछ जदयू के लोग भी हैं, हम उनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं कि उनका इस पर क्या कहना है। आप लोग ज़मीन हथिया ही लिया आखिरकार?
जमीन का हम लोग हथिया है, ये बिल्कुल बुक होता है। हम लोग ने तेईस तारीख का बुक कराया था, हमारा बुकिंग है।
भाजपा का तो कहना है कि हमने पहले से बुकिंग करी थी और अगर कल सुबह तक ये ग्राउंड खाली नहीं होगा तो हम लोग जदयू के पार्टी ऑफिस के बाहर जाके बनाएंगे जयंती।
देखिए, bjp को जन नायक का जयंती मनाने का हक ही नहीं है, बात समझ रही ना। और वो चाहते हैं कि डिस्टर्ब हो, तो डिस्टर्ब करने के लिए हर आदमी स्वतंत्र है।
तो क्या आप लोगों का मोटिव था कि आप डिस्टर्ब करेंगे भाजपा को, इसलिए ये ग्राउंड बुक किए?
हम लोगों का ये मोटिव कभी रहा ही नहीं है कि किसी को डिस्टर्ब करें। हम लोग चाहते हैं कि सब कोई अच्छे से चले, नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में चले।
आप लोग का कार्यक्रम तो veterinarycollege में कल हो ही रहा है, तो फिर इस ग्राउंड को बुक करने के पीछे का पर्पस क्या था?
इस ग्राउंड में यहाँ आदमी रहने के लिए, ठहरने के लिए व्यवस्था।
तो कल सुबह तक आप लोग इसको खाली कर देंगे?
कल सुबह तक? कल सुबह तक मतलब कैसे हो पाएगा? कल भी शायद बुकिंग है।
चौबीस के लिए भी आप लोगों की तरफ से इस ग्राउंड?
जी।
अच्छा, तो फिर आपको क्या लगता है कि क्या भाजपा वाकई में जाके जदयू और राजद के कार्यालय के बाहर ठाकुर जी की जयंती कर्पूरी ठाकुर की मनाएगी?
हाँ।
वो तो स्वतंत्र है, वो कहीं भी मना सकते हैं।
तो फिर आप लोग का क्या रिएक्शन होगा?
हम लोग के कोई नहीं, हम लोग के तो ओरिजिनल हम लोग मना रहे हैं। ये तो बुक है हम लोग का पच्चीस तारीख तक।
अच्छा, पच्चीस तक बुक है।
सब।
तो देखिए, आपने सुना कि जदयू के कार्यकर्ता यहाँ पे मौजूद थे, हमने उनसे बातचीत करी है, उनका क्या कहना है, उन वो लोग साफ कह रहे हैं कि भाजपा जो है वो पूरी तरह से स्वतंत्र है इस बात के लिए कि किसको कब और कैसे परेशान करना है, तो इसमें कोई दो राय नहीं है, अगर भाजपा परेशान करना चाहे तो कर सकती है। साथ ही आपको बता दें कि भाजपा वाले का कहना है कि चौबीस तारीख के लिए उन्होंने यह ग्राउंड को बुक कर रखा है, लेकिन फिलहाल जदयू के जो लोग हैं उनका कहना है कि पच्चीस तारीख तक इन लोगों ने बुकिंग करके रखी है, तो पच्चीस तक सवाल ही नहीं उठता कि इस ग्राउंड से जदयू के लोग जाएंगे और जो भी अरेंजमेंट किया गया है उसमें किसी भी तरह की कमी आएगी। तो आपको बता दें कि एक तरफ जदयू की तरफ से अपने इस ज़मीन को लेकर अलग ही शुद्ध अलापा जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ भाजपा जो है उसको लेकर कह रही है कि अगर इस ग्राउंड को खाली नहीं किया गया तो राजद और जदयू के कार्यालय के सामने भाजपा जाकर कर्पूरी ठाकुर जी की जयंती मनाएगी। तो देखिए, मिलर स्कूल के ग्राउंड से हमने दिखाया कि भाजपा की तरफ से जो स्कूल का ग्राउंड बुक किया गया था उस पर अब जदयू की तरफ से तैयारियां शुरू कर दी गई है। जदयू की तरफ से टेंट लगा दिया गया है, साथ ही मंच भी बनाया गया है। तो फिलहाल हम भाजपा के प्रदेश कार्यालय में मौजूद है और हमारे साथ भाजपा के प्रवक्ता हैं राकेश पोद्दार जी, तो आइए उनसे बातचीत करते हैं। सर, आप लोगों के हाथ से जदयू सत्ता छीन ले गई, अब आप लोग से ग्राउंड भी छीन गई है, क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, सत्ता वो हमारी नहीं छीन लेगी, हमारे तेरह करोड़ जनता जो हम लोगों के सपोर्ट में खड़ी है और आगे भी खड़ी रहेगी, सत्ता नहीं छीन ली। दूसरी बात रही कि जो कर्पूरी ठाकुर जी की जयंती की बात है, कल हम लोग अगर ग्राउंड मिलेगा तो मिलेगा, नहीं मिलेगा तो कल हम रोड पे, वीरचंद्र पटेल के रोड पे हम लोग टेंट लगा के जैसे भी हो तैसे भी हो हम लोग कल पूरा प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करेंगे।
वो तो अलग बात हो गई ना कि आप लोग अब ऑप्शन नहीं बचा तो जाके वहाँ पे आप लोग करेंगे, वो दूसरी बात है। लेकिन जो बीजेपी खुद को इतना ताकतवर दिखाती है पूरे देश में, बिहार में भी दावा करती है कि नंबर वन की पार्टी है, लेकिन फिर भी आप लोग अपना ज़मीन नहीं ले पाए। पहले से आप लोग बहुत दिन से इसको लेकर बो, बोल रहे थे, इवन जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उन्होंने भी कहा था कि नहीं देंगे, ऐसे कैसे नहीं होगा, इसको लेकर काफ़ी दिनों से लड़ाई चल रही है।
देखिए, हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी गवर्नर साहब, राज्यपाल जी से मुलाकात की, उन्होंने ज्ञापन दिया कि हम लोग कल जयंती मनाएंगे कर्पूरी ठाकुर जी की, लेकिन अगर माननीय मुख्यमंत्री जी कहीं ना कहीं हम लोग से डर चुके हैं और हमारे कार्यकर्ताओं से डर चुके हैं, हम लोग कल अगर हमारा ग्राउंड में अगर नहीं होता है तो हम लोग कल सड़क पर पूरा धरना और प्रदर्शन करेंगे और श्रद्धा हमारे अंदर में कर्पूरी ठाकुर जी की, और हम लोग पूरा प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करेंगे और बड़ी तरीके से मैसेज देने का काम करेंगे।
तो देखिए, आपने veterinarycollege में भी काफ़ी अच्छे से जोरों शोरों से तैयारियां की जा रही है, इसके बावजूद भी मिलर स्कूल में भी जदयू अपने तरफ से तैयारी कर रही है। और वहीं अगर भाजपा की बात करें तो बता दें कि भाजपा की तरफ से जो रिएक्शन आया है वो तो आप सुन चुके हैं। और एक बात और बता दें कि भाजपा की तरफ से ऐलान कर दिया गया है कि अगर जदयू कल तक सुबह तक वो ग्राउंड नहीं छोड़ती है तो भाजपा क्या करेगी कि जदयू और राजद कार्यालय के बाहर जाकर प्रोटेस्ट करेगी और वहीं पर कर्पूरी ठाकुर जी की जयंती को मनाएगी। तो फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।